दोस्तों, YouTube में जब कोई भी यूट्यूबर बनने का सपना लेके आता है, चैनल बनाते हैं, उसके बाद चैनल में काम करता है, मतलब वीडियो बनाते हैं, अपलोड करते हैं, उसके बाद काफ़ी मेहनत करने के बाद आपका चैनल मोनेटाइज के लिए अप्रूवल होता है, मतलब चार हज़ार घंटा वॉच टाइम आप कंप्लीट करते हो, एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट करते हो। किसी किसी का तीन महीने में तो हो जाता है, किसी किसी का छः महीना, आठ महीना, दस महीना, एक साल, डेढ़ साल, दो साल भी लग जाते हैं। उसके बाद जब आप मोनेटाइज के लिए फॉर्म फिलअप करते हो, अप्लाई करते हो, उसके बाद 24 घंटा या 48 घंटे के अंदर आपके पास एक मेल आता है, Misleading Metadata के कारण आपका चैनल को मोनेटाइज नहीं किया गया है। लेकिन कंफर्म करके नहीं बताते हैं आप कहां पे मिसलीड किए हैं, क्या है मिसलीड, मिसलीड के अंदर क्या क्या आप पढ़ते हैं, कौन सा वीडियो में आप गलती किए हो, ये कुछ भी नहीं बताते हैं। ओनली मिसलीड Metadata के तहत आपका चैनल को मोनेटाइज नहीं किया जाता है, इसको बोल के मेल भेज देता है यूट्यूब की तरफ से। तो आप पूरा के पूरा निराश हो जाते हैं। तो आपको ये मिसलीड को सुधारने के लिए एक महीना मौका देते हैं, एक महीना बाद फिर आप रीअप्लाई कर सकते हो, ठीक है। लेकिन आपको तो पता ही नहीं है ये मिसलीडिंग आप क्या किए हैं, तो क्या-क्या होता है मिसलीड, तो क्या-क्या गलती आप किए हैं अपना वीडियो में, अपना चैनल में, वो सब के बारे में दोस्तों इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं। इसलिए ध्यान से वीडियो को देखना, बिना स्किप करके देखना। और ADHIKARY TECHNICAL youtube channel पे अगर नए आए हो तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस करके ऑल करके रखना, तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो रोजाना आपको मिलता रहेगा। और दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, कि दोस्तों लाइक करने से मोटिवेशन मिलता है। दोस्तों देखिए, यूट्यूबर बनने का सपना लेके बहुत सारे लोग यूट्यूब पे आता है, जो यूट्यूब से लाखों कमाएंगे, स्टैब्लिश्ड होंगे, इसलिए मेहनत भी करता है, लेकिन गलत मेहनत भी बहुत सारे लोगों ने करता है। बहुत कुछ पता नहीं चलता है यूट्यूब के बारे में, ठीक है। तो कैसा भी वीडियो अपलोड कर देता है, कुछ भी कर देता है। तो ऐसे में अगर आप करते हो तो नहीं चलने वाला है। तो अभी आप लोगों को क्या-क्या गलती आप करते थे वो सारे के सारे गलती को सुधरना है। तो क्या-क्या है वो गलती, एक-एक करके आपको बताते हैं। देखिए, सबसे पहले आप लोगों को ये सुधरना है, आप जिस टॉपिक का ऊपर में वीडियो बना रहे हो उस वीडियो का मतलब वो जो टॉपिक है, वीडियो का जो टॉपिक है, उस टॉपिक के अनुसार आप लोगों को थंबनेल बनाना है, टाइटल भी लिखना है, डिस्क्रिप्शन भी लिखना है। ऐसा बहुत सारे यूट्यूबर ने करता है, वीडियो एक होता है, वीडियो का टॉपिक एक होता है और थंबनेल दूसरा होता है, टाइटल भी दूसरा होता है, डिस्क्रिप्शन भी दूसरा होता है। ये सब मिसलीडिंग होता है, ये सब आपको नहीं करना है। उसके बाद देखिए, बहुत सारे यूट्यूबर क्या करता है, आपका डिस्क्रिप्शन में कोमा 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 लगा के टैग डाल देते हैं, ठीक है, ये भी आपको नहीं करना है। उसके बाद टाइटल में आप लोगों को कोमा लगाकर कुछ नहीं करना है, टाइटल नहीं लिखना है, आप एक डंडा लगा के लिख दो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको थंबनेल सेम सेम कर रखना है, थोड़ा सा आप कर सकते हो लेकिन पूरा आप अलग नहीं कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को जो टैग्स होता है, टैग्स में आप लोगों को हैशटैग नहीं देना चाहिए। टैग में बहुत सारे यूट्यूबर क्या करता है, हैशटैग दे के बहुत कुछ लिख देते हैं, ये आपको नहीं करना चाहिए। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को ये नहीं करना है जो कोमा लगा के या आप बहुत सारे कीवर्ड डालते हो, जैसे जो वीडियो बनाए हो उस वीडियो का कीवर्ड अपना वीडियो में आप डाल डिस्क्रिप्शन में डालते हो तो ठीक है, लेकिन दूसरा वीडियो का भी आप कीवर्ड डाल देते हो अपना डिस्क्रिप्शन में, ये सही नहीं होता है, ये भी मिसलीडिंग होता है। और देखिए बहुत सारे ऐसा मैं वीडियो देखा है उसका डिस्क्रिप्शन बहुत लंबा होता है, योर क्वेरी लिख के बहुत लिख देता है, ऐसा आप लोगों को नहीं लिखना है। बीस, पंद्रह से लेके बीस इतना आप लाइन लिख सकते हो, उससे ज़्यादा आप नहीं लिख सकते हो, ठीक है। और वहाँ पे देखिए आप जिस कैटेगरी के ऊपर में काम करते हो, ऐसा कैटेगरी का बहुत सारे चैनल होता है, उसका चैनल का नाम हैशटैग दे के भरा देता है पूरा के पूरा पेज। पाँच हज़ार कीवर्ड होता है उसमें से एक हज़ार कीवर्ड ऐसा ही दे देता है, ठीक है। ये आपको नहीं देना है, आपका चैनल का नाम लिखो या एक दो चैनल का नाम आप दे सकते हो हैशटैग दे के, इससे ज़्यादा आप नहीं दे सकते हो, ठीक है। ये सब में मिसलीडिंग कहलाता है। तो अगर आप लोग ये सारे के सारे काम करते हो तो ये पूरा का पूरा मिसलीडिंग है। उसके बाद दोस्तों आप दूसरे का वीडियो अपना चैनल में डाल देते हो, ये भी मिसलीडिंग हो जाता, ऐसा आप लोगों को नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ये सारे के सारे प्रॉब्लम है, ये के सारे के सारे प्रॉब्लम आप लोगों को सुधार लेना है, ठीक है। अगर आपका वीडियो का अंदर या आप अपना चैनल में ऐसा काम करते हो तो आपका चैनल कभी भी मोनेटाइज नहीं होगा। लेकिन आप पहले ये सब दे सकते हो, आप वॉच टाइम बढ़ाने के लिए, वीडियो को वायरल करने के लिए दे सकते हो, लेकिन जब आप मोनेटाइज के लिए अप्लाई करोगे उससे पहले आप लोगों को ये सारे के सारे डिलीट करना होगा। उसके बाद आप लोग मोनेटाइज में भेजो तो अपना चैनल ऑटोमेटिकली मोनेटाइज हो जाएगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। तो फाइनली दोस्तों ये नॉलेजेबल वीडियो था, आप लोगों को कैसा लगा उन्हें बताना। तो फिर मिलते हैं अगला वीडियो में, बाय।